Hello traders, welcome back to the channel. आज की वीडियो में हम जानेंगे कि kotak securities के अंदर आपको option trading में कैसे ऑर्डर लगाना है। मतलब option trading जो हम करते हैं उसमें ऑर्डर्स कैसे लगाए जाते हैं, target और stoploss कैसे लगाना है, और साथ में सभी प्रकार के ऑर्डर्स के बारे में भी जानेंगे, जो भी ऑर्डर टाइप होते हैं उनके बारे में भी अपन डिटेल में जानेंगे लाइव मार्केट में। हालांकि kotak securities के ऊपर ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, बट काफ़ी सारे लोगों के कमेंट थे कि आप option trading के अंदर समझाइए कि option trading कैसे की जाती है kotak securities के अंदर। देखिए, दो चीज़ें होती हैं, एक होगा कि option trading होती क्या है, मतलब आपको पता होना चाहिए कि option trading क्या होती है, और दूसरा है कि option trading को करना कैसे। मतलब हमने समझ लिया पहले कि option trading ये होती है, ऐसा ऐसा इसमें होता है, मतलब जो भी उसका सिस्टम है वो हमें समझ में आ चुका है कि option trading ये होती है। अब समझना प्रोसेस कि हमें demat account में उसको कैसे ट्रेड करना है, कैसे उसमें बाइंग या सेलिंग करनी है, ठीक है। तो जो फर्स्ट स्टेप है कि option trading क्या होती है, उसके ऊपर ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, उसका थंबनेल आपको अभी स्क्रीन पर दिख रहा होगा, उस वीडियो को आप जाके देख लीजिए। चैनल पर आप जाएंगे तो वीडियो आपको मिल जाएगी, तो आपको समझ में आ जाएगा कि option trading होती क्या है, और दूसरा है कि option trading करनी कैसे, तो वो अपन अभी इस वीडियो में समझते हैं। तो मैं मान के चलता हूँ कि आपने वो वाली वीडियो देख ली है और आपको भी समझ में आ गया option trading होती क्या है। तो मैंने अभी kotak securities का mobile application open किया हुआ है। जब पहली बार आप भी अपना mobile application open करेंगे, लॉगिन करेंगे, तो कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आपके सामने आएगा। तो सबसे पहले अपन समझ लेते हैं फंड कैसे ऐड किया जाता है इसमें। तो फंड ऐड करने के लिए आपको देखिए सिंपली यहाँ पर नीचे ऑप्शन आ रहा है मोर का, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा आपको फंड्स का, इस पर आपको क्लिक करना है। Then आपको नीचे ऑप्शन दिखेगा आपके लिए ऐड फंड और विड्रॉल फंड। अगर आपको फंड ऐड करना है तो ऐड फंड पर आप क्लिक करेंगे, और अगर मान लो आपको विड्रॉल करना है तो फिर आप विड्रॉल फंड पर क्लिक करेंगे। अगर आपको ऐड करना है तो सिंपली आप ऐड करेंगे यहाँ पर, मतलब ऐड पर आप क्लिक करेंगे। Then आपको यहाँ पर अमाउंट डाल देना है कि कितना अमाउंट आप ऐड करना चाहते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर गूगल पे, फ़ोन पे सभी का ऑप्शन यहाँ पर आ रहा है, वहाँ से आप पैसा अपना ऐड कर सकते हैं। नेट बैंकिंग से करना चाहें तो नेट बैंकिंग के द्वारा भी कर सकते हैं। पैसा जैसे ही आप ऐड करेंगे तो आपके demat account में शो होने लगेगा। बस एक चीज़ का ध्यान रखना कि जो भी आपका रजिस्टर्ड बैंक है, मतलब जो भी आपने बैंक अकाउंट लिंक किया है kotak securities से demat open करते समय, उसी बैंक अकाउंट से आपको पैसा ऐड करना, किसी और बैंक से मत कीजिएगा। Then back आते अपन, बैक आके वापस से अपन होम स्क्रीन पर आते हैं तो देखिए यहाँ पर वॉच लिस्ट अपने सामने आती है। तो यहाँ पे अपन अपने हिसाब से वॉच लिस्ट अपनी बना सकते हैं। जैसे देखिए मैंने वॉच लिस्ट का नाम दिया हुआ है ऑप्शंस, कमोडिटी। इस प्रकार से आप भी अपनी वॉच लिस्ट बना सकते हैं जहाँ पे आप अपने पसंदीदा शेयर्स, अपने पसंदीदा जो स्क्रिप्ट हैं उनको आप ऐड करके रख सकते हैं। स्क्रिप्ट ऐड करने के लिए कुछ नहीं करना है, जो लिखा हुआ है ना ऐड स्टॉक, इस पर आप क्लिक करेंगे। Then जिसको भी आपको ऐड करना है उसको आपको यहाँ पर सर्च करना है। जिस भी आपको कंपनी को बाय करना है, मतलब जिस भी कंपनी को आपको ऐड करना है उसको आप सर्च करिए। H D F C bank को करना सपोज करिए तो H D F C bank आप टाइप करेंगे यहाँ पर। मैं सीधा डायरेक्ट आपके लिए ऑप्शंस का बताता हूँ। तो देखिए जब भी हम option trading करते हैं तो मान लीजिए अगर हमें किसी स्टॉक में option trading करनी है या फिर हमें इंडेक्स में option trading करनी है, बेसिकली दो प्रकार के ही होते हैं ऑप्शंस, एक होता है स्टॉक ऑप्शन और एक होता है इंडेक्स ऑप्शन। स्टॉक्स में आपके शेयर्स आ जाते हैं, जैसे टाटा मोटर हो गया है, H D F C bank हो गया है, कुछ कंपनीज होती हैं उनके अंदर आप ऑप्शंस में ट्रेड कर सकते हैं। और इंडेक्स में आपका nifty हो गया है, banknifty हो गया है, फाइनेंस nifty हो गया, ये आपके इंडेक्स होते हैं। तो मान लीजिए आपको banknifty में करना है तो सिंपल अपन यहाँ पर सर्च करेंगे banknifty। Search करने का तरीका बता रहा हूँ मैं, सभी कंपनी में लगभग सेम होता है तरीका। Then उसके बाद आपको डालना है स्ट्राइक प्राइस का, कितने स्ट्राइक प्राइस का आप खरीदना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए मैं खरीदना चाहता हूँ छियालीस हज़ार रुपये का, तो छियालीस हज़ार मैं यहाँ पर डाल दूंगा। अब उसके बाद देखिए कॉल और पुट अपने सामने ऑटोमेटिकली आ जाएंगे और साथ में उसकी एक्सपायरी आ जाएगी, चूंकि एक्सपायरी बेसिस पे काम होता है ऑप्शंस में। तो देखिए जैसे कि 20 july यहाँ पर एक्सपायरी आ रही है छियालीस हज़ार कॉल ऑप्शन की, और छियालीस हज़ार का पुट ऑप्शन देखिए यहाँ पर 20 july इसकी एक्सपायरी है। Then उसके नीचे अपन आते हैं तो ये वाला आप देखेंगे तो इसकी 27 july एक्सपायरी है, क्योंकि वीकली इसकी एक्सपायरी होती है इंडेक्स की banknifty में। तो हमें जो बाय करना है वो भी करंट एक्सपायरी का ही बाय करना है। तो मैं 20 july पर क्लिक कर देता हूँ। जो कॉल ऑप्शन है, कॉल ऑप्शन को चूंकि अपन बाय कर रहे हैं यहाँ पर, तो अगर हमें इसको ऐड करना है तो ऐड करने के लिए सिंपली जो प्लस का सिंबल बना है इस पर अपन क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे, देखिए राइट टिक हो गया, मतलब अपना जो स्टॉक है ना वो अपना ऐड हो चुका है। बैक करके अपन आएंगे तो देखिए जो अपनी वॉच लिस्ट है वहां पर देखिए छियालीस हज़ार का कॉल ऑप्शन आ चुका है, पहले नंबर पर आपको दिख रहा होगा यहाँ पर। अब इसमें मुझे ट्रेडिंग करनी है तो सिंपली मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करके मैं बाय करूंगा। बाय करेंगे, देखिए सबसे पहले वही पूछेगा आपसे कि कितने लॉट आप लेना चाहते हैं, क्योंकि banknifty का जो लॉट होता है ना 25 क्वांटिटी का एक लॉट होता है, तो मैं यहाँ पर एक डाल देता हूँ क्योंकि मुझे एक लॉट ही अभी केवल बाय करना है। Then उसके बाद अपन से पूछता है प्राइस है, किस प्राइस से आप बाय करना चाहते हैं। तो इसका जो करंट रेट है, मतलब मार्केट में भी रेट कितना चल रहा है, ये हमें देखिए ऊपर यहाँ पर दिख रहा है, और जो कि लगातार चेंज हो रहा है, कुछ ना कुछ कम या कुछ ना कुछ ज़्यादा हो रहा है। तो यहाँ पर अपन दो तरीके से कर सकते हैं। एक तो ये होता है कि अपन मार्केट रेट से खरीद सकते हैं, जैसे कि जो सिंबल बन के आ रहा है ना यहाँ पर देखिए प्लेस एट मार्केट प्राइस, इस पर क्लिक कर दूंगा मैं तो प्राइस डालने का ऑप्शन हमारे सामने से हट जाएगा। और जैसे ही मैं अब मैं इसको बाय करूंगा, यहाँ से रिव्यू ऑर्डर करके इसको बाय करूंगा मैं, तो क्या होगा, जो भी अभी करंट रेट चल रहा है, मतलब जो भी 155, 153 जो भी करंट मार्केट में रेट चल रहा है ना, उसी रेट से तुरंत अपना बाय हो जाएगा। लेकिन अगर मैं कोई अपनी स्पेसिफिक प्राइस देना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि नहीं मुझे इस प्राइस से ही इसको बाय करना है, मान लीजिए मैं कोई प्राइस देता हूँ एक सौ तीस रुपये की, तो सिंपल मुझे क्या करना है, जो मार्केट प्राइस को टिक था ना उसको अनटिक कर देना है और यहाँ पर मैं प्राइस डाल दूंगा कितना, एक सौ तीस रुपये। एक सौ तीस करके जैसे ही मैं इसको बाय करूंगा तो क्या होगा कि मेरा ऑर्डर पेंडिंग हो जाएगा, खरीदा नहीं जाएगा क्योंकि मार्केट में उसका रेट ही नहीं है अभी एक सौ तीस रुपये। तो जब भी उसका रेट मार्केट में एक सौ तीस रुपये आता है तब वहाँ से ऑटोमेटिकली बाय हो जाएगा वो। Then उसके बाद आता है नीचे देखिए ट्रेड टाइम में कैरी फॉरवर्ड एंड इंट्राडे। तो इंट्राडे का मतलब ये होता है कि आप आज खरीद के आज के आज ही उसको बेचेंगे, मतलब इंट्राडे में कंडीशन रहेगी कि आपने आज खरीदा है तो आज के आज ही आपको उसको बेचना पड़ेगा। और इंट्राडे का जो टाइमिंग होता है ना वो मॉर्निंग में नौ पंद्रह से लेके सवा तीन बजे तक का होता है, मतलब सवा तीन मार्केट तो चलता है साढ़े तीन बजे तक खैर, लेकिन ब्रोकर के द्वारा सवा तीन बजे आपकी पोजीशंस को स्क्वायर अप कर दिया जाता है, जो भी इंट्राडे की आपकी पोजीशंस होती हैं। दूसरा होता है आपका कैरी फॉरवर्ड। कैरी फॉरवर्ड का मतलब ये हो गया कि जो भी इसकी एक्सपायरी है, जैसे 20 july इसकी एक्सपायरी ना, तो 20 july तक आप इसको होल्ड करके रख सकते हैं। जैसे दूसरा मैंने बताया था 27 july उसकी एक्सपायरी आ रही थी, तो 27 july वाले पर अगर मैं क्लिक करता और then carry forward select करके बाय करता तो 27 जुलाई तक का मेरे पास टाइम होता कि 27 जुलाई तक मैं इसको होल्ड करके रख सकता हूँ। उससे पहले पहले मुझे बेचना पड़ेगा, बीच में कभी भी अपने हिसाब से सेल कर सकता हूँ कि आज खरीदा तो आज के आज भी मैं इसको सेल कर सकता हूँ। तो जैसे अपन इंट्राडे पर सेलेक्ट करके बाय करते हैं तो इंट्राडे पर मैं क्लिक कर देता हूँ। इंट्राडे पर क्लिक करने के बाद नीचे आएंगे तो प्रोडक्ट टाइप में लिख के आ रहा है एम आई एस, तो इसको कुछ भी नहीं करना अपने लिए, एक ही ऑप्शन है तो अपन कुछ भी इसमें नहीं करना है। एम आई एस का फुल फॉर्म होता है margin intraday square off. Then उसके नीचे आएंगे तो ऑर्डर टाइप में देखिए लिमिट आ रहा है और मार्केट आ रहा है। तो अपन ने अभी समझ लिया थोड़ी देर पहले कि अपन मार्केट पर टिक करेंगे तो यहाँ से प्राइस डालने का ऑप्शन हट जाएगा। और अगर अपन लिमिट डालेंगे, मतलब कोई अपनी स्पेसिफिक प्राइस देना चाहते हैं, तो देखिए प्राइस डालने का ऑप्शन अपने सामने आ गया है, तो फिर अपन अपना स्पेसिफिक प्राइस भी दे सकते हैं। Then उसके नीचे आ रहा है वैलिडिटी जी एफ डी, इसका फुल फॉर्म होता है गुड फॉर द डे। इसको मैं आपको आगे समझाता हूँ एक्चुअली होती क्या है चीज़ें। और जो अपने और भी ऑर्डर टाइप है, जैसे एस एल लिमिट हो गया, एस एल मार्केट हो गया, इसके बारे में आपको मैं बाद में बताता हूँ। पहले अपन एक नॉर्मल ऑर्डर अपना प्लेस करते हैं। लाइव मार्केट है, मार्केट अभी ओपन है, तो लाइव मार्केट में अपन एक अपना ऑर्डर प्लेस करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैं इसको प्राइस डाल देता हूँ कि 130 से मुझे खरीदना है। रेट अभी खैर 150 के आसपास चल रहा है, लेकिन 130 से मैं खरीदना चाहता हूँ। और क्वान्टिटी अपन 25 ले रहे हैं, मतलब एक लॉट ही ले रहे हैं केवल। ये मैं सिर्फ आपको एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ। ये वीडियो देख के ऐसा नहीं कि आप ट्रेड करने लग जाओ, ट्रेड करना अलग चीज़ होती है, ठीक है। उसके लिए आपको पहले समझना पड़ेगा, तो उसके लिए आप और भी वीडियोस देख सकते हैं लर्निंग वाली, जिनको देख के पहले मार्केट को आप सीखिए। मैं सिर्फ आपको एग्जाम्पल के लिए समझाने के लिए बता रहा हूँ आपके लिए। तो अपन ने सारी चीज़ें सेलेक्ट कर ली हैं, क्वांटिटी अपन ने डाल दी है, प्राइस अपन ने दे दिया है, इंट्राडे में अपन को खरीदना है तो इंट्राडे मैंने सेलेक्ट कर दिया है, ठीक है। बस इतना ही अपन को सेलेक्ट करना है। Then अपन इसको रिव्यू ऑर्डर करते हैं और रिव्यू करके इसको अपन बाय कर देते हैं। बाय के देखिए सक्सेस लिख के आ गया है। अब जाएंगे अपन व्यू ऑर्डर बुक में। ऑर्डर बुक में अपन आए तो देखिए अपना ऑर्डर भी ओपन दिख रहा है। ओपन मतलब ये अभी पेंडिंग है अपना ऑर्डर, क्योंकि अपन ने एक सौ तीस रुपये प्राइस डाला हुआ है और 130 अभी मार्केट में है नहीं। अभी प्राइस चल रहा मार्केट में कितना, एक सौ अड़तालीस रुपये के आसपास। अब अगर इस ऑर्डर में मुझे कुछ चेंजेस करने, मुझे लगता है कि नहीं आ रहा एक सौ तीस रुपये और मुझे करंट मार्केट से ही खरीदना है, या फिर जो एक सौ तीस रुपये की जो बिडिंग प्राइस है ना उसको मुझे चेंज करना है, तो मैं सिंपल इसी के ऊपर क्लिक करूंगा। क्लिक करेंगे, देखिए नीचे मॉडिफाई का ऑप्शन अपने सामने आएगा। मॉडिफाई पर क्लिक करेंगे अपन, तो यहाँ से मॉडिफाई कर सकते हैं अपने ऑर्डर के लिए कि क्वांटिटी को कम या ज़्यादा करना है, या फिर प्राइस को घटाना है या बढ़ाना है, या मार्केट रेट से खरीदना, मतलब जो भी चीज़ें अपन उसको मॉडिफाई कर सकते हैं। तो मुझे क्या मार्केट रेट से इसको खरीदना है, तो मैं मार्केट पर क्लिक कर देता हूँ। तो ये मार्केट ऑर्डर हो गया है और अब मैं इसको मॉडिफाई ऑर्डर कर दूंगा। इसको अपन यस कर देते हैं, तो देखिए सक्सेस हो गया। अब जाएंगे अपन ऑर्डर्स के अंदर, व्यू ऑर्डर पर क्लिक करेंगे तो देखिए अपना जो ऑर्डर है ना वो बाय हो चुका है, मतलब अपना ट्रेड मार्केट में लग चुका है। जब ट्रेड अपना लग जाता मतलब बाय अपना हो जाता, उसके बाद अपन को यहाँ पर देखेगा पोजीशंस के अंदर, यहाँ पोजीशंस पर अपन क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अपना ऑर्डर लाइव देखेगा अपने लिए, और साथ साथ अपने जो ऑर्डर था मतलब जो अपनी पोजीशन बनाई है उसकी सारी डिटेल्स भी देखेगी। जैसे अपन ने banknifty छियालीस हज़ार कॉल ऑप्शन खरीदा था तो कितने रेट से अपना बाय हुआ, जब मैंने मार्केट पर टिक करके उसको बाय किया तो उस समय इसका जो रेट था 156.85 था, तो वहाँ से उसका बाय हो गया है। अपन ने लॉट कितने लिए, एक लॉट अपन ने बाय किया है, तो एक यहाँ पर लिख के आ रहा है। नेट पीएनएल कितना अपना, मतलब अपन को प्रॉफिट या लॉस अपन को कितना हो रहा है। देखिए अभी जो माइनस में लिख के आ रहा है ना, ये अपना अभी माइनस में चल रहा है, मतलब जहां से मैंने खरीदा वहाँ से इसका रेट अभी कम चल रहा है, कितना 151 के आसपास चल रहा है। इसीलिए उसके हिसाब से जो भी नुकसान है ना वो मुझे अभी यहाँ पर दिख रहा है। मान लो इसका रेट बढ़ जाता है तो क्या होगा, ग्रीन में हो जाएगा और ग्रीन में मुझे दिखने लगेगा। तो ग्रीन का मतलब यह है कि आपको प्रॉफिट हो रहा है। अभी आपका ऑर्डर लग गया, अब मान लो इसके अंदर आपको target लगाना है या फिर आपको stoploss लगाना है या फिर आपको मान लो करंट मार्केट से बेचना है, तो क्या करना है, इसी ऑर्डर के ऊपर मतलब जो अपना दिख रहा है ना banknifty छियालीस हज़ार कॉल ऑप्शन, इसी के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो देखिए नीचे एक ऑप्शन आ रहा है स्क्वायर ऑफ का, स्क्वायर ऑफ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करके अगर आपको target लगाना है, ठीक है, तो target लगाना बहुत आसान है, कुछ भी नहीं करना है। आपको सिर्फ जो प्राइस है ना, प्राइस में आपको अपना प्राइस डाल देना, target वाला प्राइस है कितने का आप target लगाना चाहते हैं। जैसे मान लो मैं इसमें target लगाना चाहता हूँ एक सौ अस्सी रुपये का, तो मैं क्या करूँगा, सिर्फ यहाँ पर एक सौ अस्सी रुपये डाल दूंगा, एक सौ अस्सी लिख के मैं रिव्यू ऑर्डर करूँगा और इसको सेल कर दूंगा। सक्सेस हो गया। व्यू ऑर्डर्स में बुक में जाएंगे अपन, तो देखिए मेरा एक ऑर्डर है वो ओपन हो गया, कितने पर, एक सौ अस्सी रुपये पर। एक सौ अस्सी पर ओपन होकर अपने सामने आ गया है। जब भी इसका रेट मार्केट में पहुंचता है एक सौ अस्सी रुपये, तो ऑटोमेटिकली वहां से मेरी पोजीशन सेल हो जाएगी। तो इस प्रकार से आपको target लगाना, target लगाना बहुत आसान है। और मान लो आपको इसमें कुछ चेंजेस भी करने, तो इसी के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपको सेम वही मॉडिफाई का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ से अपने target को घटा सकते हैं या बढ़ा सकते हैं। और मान लो आपको target हटाना है, आपको लगता है कि target नहीं लगाना मुझे, करंट मार्केट रेट से ही मैं इसको बेचूंगा, तो आपको यहाँ पर कैंसिल ऑर्डर का ऑप्शन आएगा, तो इस पर क्लिक करके आप इसको कैंसिल भी कर सकते हैं। खैर अपन यहाँ पर बैक करते हैं, बैक करके अपन वापस से पोजीशंस में चलते हैं। तो अपन ने target लगा दिया है, अपन लगाते हैं stoploss इसके अंदर। तो stoploss को समझने के लिए अपन क्या करते हैं, कोई दूसरी पोजीशन बनाते हैं। एक्चुअली हुआ ये कि मैंने target लगा दिया था, target लगाने के बाद जैसे ही मैं stoploss लगाने के लिए आया, पोजीशन में मैंने बैक किया, तो मुझे एक अर्जेंट कॉल आया। तो वो कॉल उठाने के लिए मैंने पॉज कर दिया वीडियो के लिए, और कॉल जब जैसे ही रखा तो देखा मेरा target हिट हो चुका था वहाँ पर, मतलब एक सौ अस्सी रुपये रेट आ चुका था। आप देख भी रहे थे स्क्रीन पर मार्केट बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट हो रहा था, बहुत ज़्यादा ऊपर और नीचे हो रहा था। तो कोई बात नहीं, target लगाना आपने समझ लिया है ना, target तक आपको समझ में आ गया है, और target ऐसे हिट हो जाता वो भी आपको समझ में आ गया, वो भी आपने लाइव देख लिया। अब अपन stoploss के लिए कोई दूसरी पोजीशन बना लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। वापस सर्च बार में चलते हैं और इस बार अपन banknifty को ही लेते हैं और छियालीस हज़ार अपन लेते हैं यहाँ पर छियालीस हज़ार चार सौ कॉल ऑप्शन, और इसको अपन क्या करते हैं, next expiry का बाय करते हैं। क्योंकि आज मैं वीडियो बना रहा हूँ ना, तो आज एक्सपायरी है और समय आप देख रहे हैं ऑलरेडी दो बज के पचास मिनट हो चुका है। इसलिए जो next expiry है ट्वेंटी सेवन जुलाई की, ट्वेंटी सेवन जुलाई का अपन कॉल ऑप्शन बाय करते हैं। तो सिंपल मुझे बाय पर क्लिक करना है। बाय पर क्लिक करने के बाद सेम वही प्रोसेस है, अपन को एक लॉट में लेता हूँ और मैं आपको वापस से चूँकि पोजीशन बना रहा हूँ, मैं वापस से बाय कर रहा हूँ, तो पहले मैं बाय कर लेता हूँ, फिर आपको stoploss लगाना बताता हूँ। मार्केट रेट से ही मैं बाय कर लेता हूँ। तो देखिए सारी चीज़ सेलेक्ट कर ली है मैंने, लॉट डाल दिया है और मार्केट रेट से जो कि बाय कर रहा हूँ मैं, इंट्राडे की पोजीशन है, इसको मैं रिव्यू करके इसको बाय करता हूँ। देखिए अपनी बाय हो चुका है, व्यू ऑर्डर्स में जाते हैं, ट्रेड अपना हो चुका है, कितने से 177 से अपना ट्रेड हुआ है। अपन चलते पोजीशंस के अंदर, पोजीशन से अपन आएंगे, देखिए अपनी पोजीशन चल रही है यहाँ पर 177 से अपना बाय हो चुका है। अब लगाना है stoploss, तो stoploss के लिए क्या करना है, सिंपल इसी पर क्लिक करेंगे अपन, क्लिक करके स्क्वायर ऑफ पर क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर ध्यान से समझना आप, stoploss लगाने के लिए क्या करना होगा अपने लिए, जो दो ऑप्शन दिख रहे हैं ना, एस एल लिमिट और एस एल मार्केट, इन दोनों ऑप्शन का यूज़ करना पड़ेगा। तो चूंकि अपनी पोजीशन अपन बना चुके थे, पोजीशन बनाने के बाद अपन लगा रहे stoploss, मतलब पहले अपन ने बाय कर लिया उसके बाद अपन लगाने के लिए जा रहे stoploss. तो क्लिक करते अपन इसके ऊपर एस एल लिमिट के ऊपर, एस एल लिमिट पर अपन ने क्लिक किया तो यहाँ पर दो चीज़ें पूछेगा अपन से, एक तो प्राइस पूछेगा और एक अपन से ट्रिगर प्राइस पूछेगा। तो आपको जितने का stoploss लगाना है, जिस भी प्राइस का आप stoploss लगाना चाहते हैं वो प्राइस आपको डालना है ट्रिगर प्राइस। जैसे आपको लगाना है stoploss मान लीजिए इस पोजीशन के अंदर एक सौ पचास रुपये का, एक सौ पचास आप डाल देंगे ट्रिगर प्राइस के अंदर। और फिर जो प्राइस है ना, यहाँ पर आपको कुछ पॉइंट का गैप देना होगा, मतलब कि एक आपको रेंज देनी होगी बेसिकली। जैसे मैंने दे दिया मान लो यहाँ पर एक सौ पैंतालीस रुपये, तो क्या होगा, मार्केट जब नीचे आएगा तो पहले एक सौ पचास आएगा, उसके बाद ही एक सौ पैंतालीस आएगा। तो एक सौ पचास रुपये जब मार्केट आएगा तो वहाँ से अपना stoploss हिट हो जाएगा। लेकिन कोई कंडीशन ऐसी होती है कि एक सौ पचास टच नहीं करता है मार्केट, मार्केट सीधा क्या करता है वन फिफ्टी वन से सीधा वन फोर्टी नाइन आ जाता है, मतलब एक सौ पचास टच नहीं किया, इसको जंप कर गया और कोई बीस का प्राइस आ गया। तो इस कंडीशन अपन इसको एक रेंज दे देते हैं कि एक सौ पचास और एक सौ पैंतालीस के बीच में भी अगर कोई प्राइस आती है तो वहाँ से भी अपना ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाए, मतलब सेल हो जाए। तो बेसिकली सिर्फ रेंज है बस, और कुछ नहीं करना है। और दूसरा है अपना S L market. S L market हालांकि ब्लॉक है अभी, मतलब दूसरे mobile applications के अंदर तो अवेलेबल है, वहाँ पर अच्छे से काम करता है, लेकिन अभी kotak securities ने इसको ब्लॉक करके रखा हुआ है, वरना ये काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है, बिल्कुल कन्फ्यूजन नहीं है इसके अंदर। सीधा जितने का आपको stoploss लगाना, सीधा आप यहाँ पर ट्रिगर प्राइस उतना प्राइस आप डाल दो जितने का stoploss लगाना है, यहाँ पर आपको कोई प्राइस डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो अपन एस एल लिमिट पर क्लिक कर दें, एस एल लिमिट पर क्लिक करके अपन को डालना कितने का stoploss डाल देते अपन एक सौ पचास का, और प्राइस अपन को देना एक सौ पैंतालीस अपन ने दे दिया। तो ध्यान रखना इस चीज़ का, कंफ्यूज मत होना बिल्कुल भी यहाँ पे कि आप भूल जाओगे भाई ट्रिगर प्राइस में क्या डालें और प्राइस में क्या डालें। तो ट्रिगर प्राइस आपकी प्रायोरिटी वाली प्राइस है एक सौ पचास, मतलब जो भी आपको लगाना है stoploss वो आपको लगाना है, और प्राइस में आपको एक रेंज दे देनी है, बस सिर्फ इतना आपको ध्यान में रखना है। प्रायोरिटी तो आपकी एक सौ पचास ही रहेगी, जैसे एक सौ पचास मैंने डाला है ना तो प्रायोरिटी यही रहेगी, क्योंकि वो सेकंडों में काम होता है। एक सौ पचास टच करेगा ना तुरंत वहाँ से अपना क्या होगा, ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। लेकिन कोई कंडीशन अगर ऐसी होती, फ्लक्चुएट मार्केट बहुत हो रहा है, जैसा कि आज बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो ऐसा फ्लक्चुएशन होता है ना, तो कई बार ऐसा हो जाता है कि एक एक दो दो पॉइंट मार्केट जंप करता है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखना। अभी अपन क्या करते हैं, रिव्यू ऑर्डर करते हैं, रिव्यू करके इसको अपन सेल करते हैं। सेल करेंगे, देखिए सक्सेस हो गया। अपन चलते व्यू ऑर्डर बुक में, देखिए अपना जो ऑर्डर है ना stoploss ऑर्डर, वो अपना यहाँ पर पेंडिंग हो गया है एक सौ पचास रुपये के प्राइस से। और अपन ने जो प्राइस डाला था ना वो यहाँ पर डाला हुआ है, मतलब जो रेंज दी थी ना वो रेंज भी यहाँ पर लिखी हुई है। अपन जाएंगे पोजीशंस के अंदर, तो देखिए अपनी पोजीशन अभी चल रही है वन सेवेंटी थ्री के आसपास इसका रेट चल रहा है। वन सेवेंटी सेवन से अपन ने इसको बाय किया था। तो जब भी इसका रेट आ जाएगा मार्केट में एक सौ पचास रुपये, तो वहाँ से ऑटोमेटिकली मेरा जो stoploss है ना वो ट्रिगर हो जाएगा। इसी को बोला जाता है stoploss ट्रिगर होना, मतलब stoploss वहाँ से ट्रिगर हो जाएगा, मेरी पोजीशन वहाँ से बिक जाएगी। अब इसी के अंदर लगाता हूँ मैं target. देखिए मैंने stoploss लगा दिया है ना, अब target भी लगाता हूँ साथ में। तो target लगाने के लिए क्या करूँगा, इसी के ऊपर क्लिक करूँगा, पोजीशन के ऊपर स्क्वायर ऑफ पे क्लिक करूँगा, और target लगाना मुझे मान लो कितने का, दो सौ रुपये का इसके अंदर। तो target लगाना तो आपको पता है बहुत ईजी होता है, सिर्फ उनको प्राइस में डाल देना और जितना का अपन को target लगाना है।
अब मैं इसको रिव्यू करके बाय करूंगा ना, देखना मेरा ऑर्डर कैंसिल हो जाएगा, मतलब रिजेक्ट हो जाएगा। सेल किया, रिजेक्ट हो गया। रिजेक्ट का रीजन क्या है? इनसफिशियंट मार्जिन। तो बेसिकली नियम में होता है कि अगर आपने बाय किया है तो बाय के बाद या तो आप target लगा पाओगे या फिर आप stoploss लगा पाओगे। अगर आपने पहले target लगा दिया है तो आपका target लग जाएगा, फिर आप stoploss नहीं लगा पाओगे। अगर आपने stoploss लगा दिया है तो आपका stoploss लग चुका है, फिर आप target नहीं लगा पाओगे। और दोनों आपको लगाने हैं तो फिर आपके पास मार्जिन होना चाहिए। तो पोजीशन बाय करने के बाद जो भी पहले लगाया, जैसे target लगाया तो उसके लिए आपको मार्जिन नहीं देना होगा, या फिर stoploss पहले लगाया तो उसके लिए मार्जिन नहीं देना पड़ेगा। दूसरा जो भी आप लगाओगे ना तो एज न्यू पोजीशन काउंट करेगा, वो सोचेगा न्यू पोजीशन कंसीडर करेगा और वहाँ पर फिर आपको एक्स्ट्रा मार्जिन देना होगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, इसलिए अपना ऑर्डर रिजेक्ट हो गया यहाँ से। तो अपन इसको बैक करते हैं, बैक करके अपन वापस ऑर्डर्स में जाते हैं और इसको अपन कैंसिल कर देते हैं यहाँ से। अब जाएंगे वापस अपन पोजीशंस में, और इस पोजीशन को अगर मुझे करंट मार्केट रेट से बेचना है, मतलब जो भी करंट में रेट चल रहा है ना उसी करंट मार्केट रेट से मुझे बेचना है, तो स्क्वायर ऑफ पे क्लिक करके मुझे कुछ नहीं करना है, सिर्फ यहाँ पर जो प्राइस आ रहा है ना इसको अपन को मार्केट पर टिक कर देना है। मार्केट पर टिक करके रिव्यू करूँगा और इसको मैं सेल कर देता हूँ। ये देखो मेरा सेल हो गया है। बैक आएंगे अपन, देखिए बुक हो चुका है, पोजीशन बुक हो गई है छियालीस हज़ार चार सौ वाली अपनी। प्रॉफिट कितना हुआ इसमें अपन को नाइन्टी नाइन रुपीज़ का प्रॉफिट हो गया है। और एक और जो पोजीशन मैंने बना ली थी बीच में, तो उसमें देखो मुझे इतना नुकसान हो गया है। इस प्रकार से जो टोटल पी एन एल है, मतलब टोटल प्रॉफिट लॉस है ना, मतलब कितना हुआ वो छः सौ चौदह रुपये के आसपास यहाँ पर हुआ है मुझे। तो इस प्रकार से आपको भी ट्रेड करना है। तो अपन ने देखो target भी समझ लिया, अपन ने stoploss भी समझ लिया कि कैसे लगाना है target और stoploss. अब अपन चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ और जो दूसरे ऑर्डर टाइप है ना उनको अपन समझ लेते हैं। तो यहाँ पर अपन किसी और को सेलेक्ट करते हैं, किसी और में अपन बाइंग करते हैं और जो अपना अगला ऑर्डर टाइप है ना उसको अपन समझते हैं। तो सर्च करते हैं, छियालीस हज़ार पाँच सौ का कॉल ऑप्शन अपन लेते हैं, सत्ताईस जुलाई का ही लेते हैं, बाय करते हैं। तो then वहीं लॉट सेलेक्ट करने के लिए आएगा, तो अपन ने एक लॉट डाल दिया है। कैरी फॉरवर्ड और इंट्राडे आ रहा है तो अपन कैरी फॉरवर्ड ही रखते हैं इस बार। और लिमिट और मार्केट को अपन ने समझ लिया है, अपने सामने बचा है एस एल लिमिट और एस एल मार्केट। तो पहले अपन ने क्या किया था, पहले अपन ने पोजीशन बना ली थी। पोजीशन बनाने के बाद जब अपन उसमें stoploss लगा रहे थे ना, तो अपन यूज़ कर रहे थे एस एल लिमिट का और एस एल मार्केट का। अभी अपन ने कोई पोजीशन नहीं बनाई है, अपन अभी फ्रेश पोजीशन बना रहे हैं, मतलब फ्रेश बाइंग कर रहे हैं, अपनी अभी कोई पोजीशन पेंडिंग नहीं है। तो फ्रेश पोजीशन बनाते समय, मतलब बाइंग करते समय ही अगर आप सेलेक्ट करते हैं एस एल लिमिट को, तो एस एल लिमिट का यूज़ तब किया जाता है जब आपको करंट मार्केट रेट से ऊपर की बिडिंग लगानी हो। मतलब फ्रेश पोजीशन में अगर आप एस एल लिमिट सेलेक्ट कर रहे हैं ना, तो आप यूज़ इसका तब होगा जब आपको करंट मार्केट से ऊपर की बिड बिड लगानी हो। जैसे कि इसका रेट कितना चल रहा है, एक सौ सत्तर रुपये के आसपास चल रहा है, तो एक सौ सत्तर मार्केट में रेट है और आप दो सौ रुपये से इसको बाइंग करना चाहते हैं तो अपन ऐसे लिमिट का यूज़ करेंगे। क्योंकि जो लिमिट नॉर्मल लिमिट है ना, इस नॉर्मल लिमिट में आप क्लिक करके अगर यहाँ पर डाल देंगे ना दो सौ रुपये, तो क्या होगा, जैसे ही आप इसको बाय करेंगे तो करंट मार्केट से ही आपकी पोजीशन बाय हो जाएगी। क्योंकि नॉर्मल लिमिट ऑर्डर में करंट मार्केट रेट से ऊपर की बिडिंग लगाना अलाउ नहीं होता है। ऊपर की बिडिंग अगर लगानी है तो आप एस एल लिमिट यूज़ करिए या फिर एस एल मार्केट का यूज़ करिए। तो अपन एस एल लिमिट पर क्लिक करते हैं और बाय करना सपोज करिए अपन को दो सौ रुपये से। तो दो सौ अपन ने यहाँ डाल दिया और प्राइस है वही अपन को सेम रेंज देनी है। तो यहाँ पर कर देते हैं दो सौ दस रुपये। ठीक है, मतलब पहले दो सौ आएगा, प्रायोरिटी अपनी दो सौ पर ही रहेगी, बट इनकेस अगर वो प्राइस नहीं आया तो 200 या 210 के बीच में भी अगर कोई प्राइस आता है ना तो वहाँ से भी अपना ऑर्डर बाय हो जाएगा। हाँ, लेकिन अगर ऐसा होता है कि एक सौ निन्यानवे आता है और सीधा 215 चला जाता है तो फिर अपनी पोजीशन एग्जीक्यूट नहीं होगी वहाँ पर, दोनों के बीच में आना चाहिए। ठीक है, तो सेलेक्ट कर दिया। अब इसको अपन रिव्यू करते हैं, रिव्यू करके इसको अपन बाय करेंगे। तो जैसे ही अपन बाय करेंगे ना तो अपना ऑर्डर जो है ना वो पेंडिंग हो जाएगा। देखिए व्यू ऑर्डर्स में चलते हैं, तो देखिए यहाँ पर अपना ऑर्डर जो है ना वो पेंडिंग हो चुका है। कितने पर, दो सौ रुपये के रेट पर अपना पेंडिंग हो चुका है। अभी रेट कितना चल रहा है, एक सौ तेरासी रुपये। तो अपनी बिड लग गई, मतलब करंट मार्केट से ऊपर की बिडिंग लगाने के लिए अपन यूज़ करेंगे एस एल लिमिट का फ्रेश पोजीशन बनाते समय। देखो बार बार मैं रिपीट कर रहा हूँ, बार बार मैं फ्रेश पोजीशन बता रहा हूँ, तो इसका मतलब यही है क्योंकि अधिकतर लोग गलती करते हैं। वो गलती क्या करते हैं, पहले मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ, कैंसिल करके बताता हूँ आपके लिए। वो लोग गलती क्या करते हैं, जो एस एल लिमिट लिखा हुआ है ना, तो एस एल का मतलब वो stoploss समझ लेते हैं, और गलती क्या करेंगे, जिस प्राइस से उनको खरीदना है वो प्राइस यहाँ डाल देंगे, और जितने का उनको stoploss लगाना है वो यहाँ पर ट्रिगर प्राइस में डाल देंगे, जो कि तरीका गलत है। फ्रेश पोजीशन बनाते समय ही अगर आपको stoploss लगाना है तो वो अलाउ नहीं है। यहाँ पे आपको पोजीशन बनाने के बाद ही आप उसमें stoploss लगा सकते हैं या फिर target लगा सकते हैं। और दूसरा एस एल मार्केट, तो जैसा कि एस एल मार्केट मैंने बताया कि अभी अलाउ नहीं है, ब्लॉक किया हुआ है इन लोगों ने, और अगर अलाउ भी होता तो क्या होता, सिंपल यहाँ पर कितना करना पड़ता, ट्रिगर प्राइस में आपको प्राइस डालनी पड़ती, मतलब जो प्राइस वाला दो दो प्राइस वाला ऑप्शन है ना वो हट जाता आपके सामने से, सिर्फ एक प्राइस आपको डालनी पड़ती। ट्रिगर प्राइस जितने भी आपको बाय करना वो प्राइस आप यहाँ पर डाल दो केवल। ठीक है, तो अभी अपन ने सारी चीज़ें समझ ली हैं, कैरी फॉरवर्ड हो गया, इंट्राडे हो गया है, और ऑर्डर टाइप जितने भी सारे ऑर्डर टाइप अपन ने समझ लिए अच्छे से। अब इसके अलावा देखिए एक और ऑप्शन आता है यहाँ पे टी एस एल ओ और बी ओ, इस पर अपन क्लिक करेंगे तो क्या होता है, ट्रेलिंग stoploss होता है। तो हालांकि ट्रेलिंग stoploss अभी मैं नहीं बता रहा हूँ आपके लिए, क्योंकि ट्रेलिंग stoploss के ऊपर अलग से मैंने सिर्फ ट्रेलिंग stoploss ही उसमें समझाया है वीडियो में, और वो वीडियो में बना चुका हूँ ऑलरेडी। चैनल पर आप जाएंगे तो चैनल पर आपको वीडियो मिल जाएगी वो, जिसमें मैंने kotak securities के अंदर ट्रेलिंग stoploss कैसे लगाना है उसके बारे में मैंने डिटेल में बताया हुआ है, तो उस वीडियो को आप देख लेना। तो स्पेसिफिक अगर आपको ट्रेलिंग stoploss समझना हो तो वीडियो आपके काम आएगी। बाकी के जो ऑर्डर टाइप हैं उनके बारे में आपको सारा डिटेल बता दिया मैंने आपके लिए, बाइंग करके बता दिया, सेलिंग करके बता दिया, stoploss लगा के बता दिया, आपके लिए target भी लगा के बता दिया है। तो चलिए फिर इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि जो भी मैंने आपको बताया समझाया अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, और चैनल पर अगर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिए। मिलेंगे अपन अगली वीडियो में किसी और न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए thank you and bye.